सभी साथियों को नमस्कार। साथियों, आज के वीडियो में हम सीमा सुरक्षा बल अधिनियम 1968 के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, यह वीडियो का मेन मकसद है जो बीएसएफ में कांस्टेबल से head constable LDC exam, sub inspector से असिस्टेंट कमांडेंट या फिर अधीनस्थ अधिकारी जो असिस्टेंट कमांडेंट बनना चाहते हैं, कांस्टेबल से और हेड कांस्टेबल से सब इंस्पेक्टर का LDCE एग्जाम देना चाहते हैं, उनके लिए। दूसरा, जो भी बीएसएफ में नए रंग रूट आते हैं, ट्रेनिंग करते हैं, तो उनको भी एक्ट रूल के बारे में जानकारी होनी चाहिए। जो अभी से तैयारी करो आप और अच्छे से पढ़ो, तो जब आप 2-3 साल हो जाएंगे, जब आप LDCE एग्जाम देना चाहेंगे तो आपके लिए इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि आप किसी समय एक विशेष समय में तैयारी करोगे तो आपको इतना सक्सेस मिलने के चांस नहीं। लेकिन आप जब एक शुरू से ही आप टारगेट फिक्स कर लोगे, कुछ ना कुछ तैयारी करते रहोगे, तो उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ ही बीएसएफ में जो प्रमोशन कोर्स होते हैं, ट्रेनिंग होते हैं, उनके लिए भी वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें सीमा सुरक्षा बल अधिनियम की सिर्फ जितनी धाराएं हैं, धाराओं के बारे में इस वीडियो में हम थोड़ा सा आपको विस्तार से बताएंगे, क्योंकि धाराएं कौन कौन सी हैं और धाराओं में क्या क्या दिया गया है। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको, अगर आप LDCE exam देना चाहते हैं तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। और हमारा चैनल आपको अच्छा लगा तो ज़रूर हमारे इस तरह की वीडियो आप चाहते हैं और LDCE exam देना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलते हैं दोस्तों सीमा सुरक्षा बल अधिनियम 1968 की तरफ। तो सबसे पहले अध्याय 1 में दिया गया प्रारंभ। तो धारा 1 में दिया गया दोस्तों, धारा 1 में दिया गया है संक्षिप्त नाम और प्रारंभ। तो इसमें बताया गया कि इस अधिनियम का नाम क्या होगा। तो इस अधिनियम का संक्षिप्त नाम सीमा सुरक्षा बल अधिनियम 1968 होगा। पहले वाले का नंबर 2 पॉइंट दिया गया है, यह उस तारीख से प्रवृत्त होगा जब से यह राजपत्र में, यानी कि केंद्र सरकार द्वारा राजपत्र में इसको वो कर दिया गया, प्रस्तावित कर दिया गया। अब नंबर 2 धारा है, उसमें परिभाषाएं दी गई हैं, यानी कि धारा 2 में उपधाराएं भी बहुत सी बनाई गई हैं। तो सबसे पहले धारा नंबर 2 का उपधारा ए, 2 का ए बोल सकते हैं सक्रिय ड्यूटी। इसमें बताया गया कि सक्रिय ड्यूटी क्या होता है। तो सक्रिय ड्यूटी से भी जो इस अधिनियम में अधीन है, किसी व्यक्ति के संबंध में बल के सदस्य के रूप में उसकी अवधि के दौरान ड्यूटी अभिप्रेत है, यानी कि जब कोई बल का सदस्य है और वहां पर अपनी ड्यूटी कर रहा है तो उसको सक्रिय ड्यूटी कहा गया। वो सक्रिय ड्यूटी नीचे 3-4 पॉइंट दिए गए, उसके शत्रु के विरुद्ध सक्रियों में लगे, यानी कि शत्रु के विरुद्ध हम कोई कार्रवाई कर रहे हैं तो भी सक्रिय ड्यूटी में आएगी। दूसरा जो है, भारत की सीमाओं पर पिकेट को सक्रिय सक्रिय कर रहे हैं, गश्त कर्तव्य और अन्य रक्षा कर्तव्य में लगे हुए लोगों को भी सक्रिय ड्यूटी के अंदर माना जाएगा।
बल के किसी यूनिट से संबंधी या उसका अंग है, उसके अंतर्गत ऐसे व्यक्ति द्वारा किसी ऐसी अवधि के दौरान की गई ड्यूटी भी है जो केंद्र सरकार द्वारा राजपथ में अधिसूचित द्वारा किसी ऐसे क्षेत्र के प्रति निर्देश से जिसमें कोई व्यक्ति या व्यक्तियों का वर्ग जो इस अधिनियम के अधीन है सेवा कर रहा है, सक्रिय ड्यूटी की अवधि घोषित की जाएगी। यानी कि केंद्र सरकार द्वारा जो अन्य को भी अगर कोई डेपुटेशन में आ गया या कोई ऐसा सरकार ने जवाबदारी दे दी, वो भी सक्रिय ड्यूटी की दूसरी में आएगी। अब नंबर दो धारा का बी में दिया गया बटालियन। बटालियन से अभिप्राय क्या किया गया इसमें यह बताया गया, तो बटालियन से बल की वह यूनिट अभिप्रेत है जो केंद्र सरकार द्वारा बटालियन के रूप में गठित की, यानी कि सभी पैरामिलिट्री फोर्स में पहले सबसे पहले डायरेक्टेड होता है, उसके नीचे अलग अलग बटालियन बांट जाते हैं। बटालियन में एक कमांडेंट सबसे महत्वपूर्ण रैंक होती है जो बटालियन को चलाते हैं उसको बटालियन कहते हैं, तो सरकार द्वारा जो निर्धारित की गई है। तीसरा है धारा दो का सी, मुख्य विधि अधिकारी। मुख्य विधि अधिकारी और विधि अधिकारी केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त बल का मुख्य विधि ऑफिसर और विधि ऑफिसर से विपरीत है, यानी कि विधि मतलब कानून ऑफिसर, इसके मतलब है जो केंद्र सरकार द्वारा उस पोस्ट बनाई गई है उन पर नियुक्त किया जाता है, वह विधि अधिकारी से आएगा। धारा नंबर दो का डी, सिविल अपराध। सिविल अपराध से ऐसे अभिप्रेत है जो किसी दंड न्यायालय द्वारा विचारणीय, यानी कि आपने कोई ऐसा अपराध कर दिया किसी भी उसमें वो न्यायालय में उसको द्वारा दंड निर्धारित या R C R P C I P C के द्वारा दंड निर्धारित किया तो वह सिविल अपराध की श्रेणी में आएगा। धारा नंबर दो का ई, सिविल कारागार। सिविल कारागार से ऐसे जेल या स्थान से अभिप्रेत है जिसका प्रयोग किसी आपराधिक बंदी के निरोध के कारागार अधिनियम, जो मान लिया कोई अपराधी है उसको कारागार हो गया जिसका अधिनियम उन्नीस सौ अठारह सौ चौरानवे अठारह सौ चौरानवे का जो नाइन है का वो करता है और वो बताता है कि उस किसी भी व्यक्ति को जिसको सजा मिली है वहाँ रखा जाएगा, तो उसको सिविल कारागार कहा जाता है। धारा नंबर दो का एफ, एफ में दिया गया है कमांडेंट या समादेष्टा। तो मैं बता दिया आपको दोस्तों ऊपर दो के किसमें एफ में याद रखना। यहाँ पर पूछा जाता है दो के एफ में किसमें दिया है, कमांडेंट का वर्णन किसमें, ऐसे पूछा जाएगा। तो कमांडेंट समादेष्टा से जहाँ पर प्रयोग किया गया अधिनियम में किसी उपबंध में बल के यूनिट के प्रति निर्देश में किया गया जहां पर ऑफिसर अभिप्रेरित है जिसका कर्तव्य नियमों को अधीन उस यूनिट का ही बाबत उस उपबंध में निर्दिष्ट प्रकार से विषयों में संबंध में कमांडेंट कर्तव्यों को निभाया, यानी कि कोई बटालियन बना दी गई है उसके जो है कर्तव्य का निर्वाह कराना, वो मेन जो ऑफिसर है वो कमांडेंट है, वो इसके आता है दो के ऐप में।
अब है दो का जी, दंड न्यायालय। दंड न्यायालय से भारत में किसी भाग के मामूली दंड न्यायालय या जो भी जितने भी आपके दंड न्यायालय बनाए, जो भी दंड दे सकता है, एक छोटा सा कहाँ से आप अगर बात करें तो तहसील में जो एसडीएम न्यायालय होता है वहाँ से लेके आपके सुप्रीम कोर्ट तक सभी दंड न्यायालय की श्रेणी में आते हैं। उसके बाद है दो का एच, उप महानिरीक्षक। उप महानिरीक्षक उप महानिरीक्षक धारा पाँच जो आप पढ़ोगे आगे जाके, उसमें नियुक्त बल के उप महानिरीक्षक होते हैं, यानी कि वहाँ पर पांच धारा में जो ऑफिसर के वो दिए गए कि उप महानिरीक्षक, तो धारा उसमें जो है उससे संबंधित है। महानिरीक्षक जिनको आईजी बोला जाता है, तो महानिरीक्षक से अभिप्राय ये भी धारा पाँच में ही इन ऑफिसर का वर्णन दिया गया है, कौन कौन नियुक्त किए जाएंगे, किस लिए, किसके द्वारा नियुक्त किए जाएंगे, कैसे, तो दो के धारा नंबर दो के आई में दिया गया है महानिरीक्षक आईजी, जिनको इंस्पेक्टर ऑफ जनरल पुलिस बोला जाता है। दो का जे, दो के जे में जो है बताया गया है शत्रु किसको माना जाएगा, यानी शत्रु कौन होता है। शत्रु के अंतर्गत ऐसे सब समस्त सैन्य विद्रोह जिनके पास कोई वेपन है, विद्रोह है, आयुध बागी है, सायुध बलवाकारी है, यानी कि जो अपने अस्त्र शस्त्र के, सायुध का मतलब अस्त्र शस्त्र के साथ बलवा कर रहा है, जो जल के जल जल दस्यु है, यानी कि जल के द्वारा आ रहा है, जल की जल की सीमा को लांघ के आ रहा है, कोई भी उदापति व्यक्ति जो जिसके विरुद्ध कार्रवाई करना किसी व्यक्ति का कर्तव्य है, वह अधिनियम के अधीन शत्रु माना जाएगा। यानी कि जो भी जिसको शस्त्र रखने की परमिशन नहीं है और देश के लिए किसी भी तरह, चाहे जलमार्ग से आए, थलमार्ग से आए, या विद्रोह करे या देश में अशांति फैलाए, और जो अस्त्र शस्त्र के साथ ऐसा कर रहा है, वह सब शत्रु की श्रेणी में आएंगे इस अधिनियम के अनुसार। धारा नंबर दो का के, अभ्यावेशित व्यक्ति। अभ्यावेशित व्यक्ति इस अधिनियम के अधीन अभ्यावेशित कोई अवर ऑफिसर या अन्य व्यक्ति से, यानी कि अवर नीचे जो ऑफिसर के नीचे जो अवर ऑफिसर है उनको बताया गया। धारा नंबर दो का एल, बल, बल का मतलब सीमा सुरक्षा बल, इसमें तो अलग ही नहीं पूछा जा सकता, दो के एल में याद रखना, दो के एल में दिया गया है। धारा नंबर दो का एम, बल की अभिरक्षा। बल की अभिरक्षा से नियमों के अनुसार बल के सदस्यों की गिरफ्तारी या परिधि, यानी कि बल के जो सदस्य हैं अगर वह अपनी ड्यूटी का निर्वाह कर रहे हैं, कर्तव्य परायण कर रहे हैं, उस समय कोई घटना हो जाती है तो उसमें बल के अभिरक्षा यानी बल के सदस्यों की रक्षा की जाएगी। इसका वर्णन जो है धारा नंबर दो के एम में दिया गया है। धारा नंबर दो के एन, महानिरीक्षक। महानिरीक्षक धारा पाँच के अधीन जो पहले भी बता चुका हूँ उसमें आया है।
धारा नंबर दो के ओ बल का सदस्य। बल का सदस्य कोई भी ऑफिसर जो केंद्र सरकार द्वारा चाहे डेपुटेशन पाया हो चाहे भर्ती किया हो, कोई भी ऑफिसर, अधीनस्थ अधिकारी, आवर ऑफिसर यानी कि हेड कांस्टेबल और अन्य अभ्यावेशित व्यक्ति व्यक्ति अभिप्रेत है, यानी कि बल का सीनियर मोस्ट ऑफिसर से लेके और बल के नीचे तक सबसे छोटी रैंक जो मान लिया कांस्टेबल है, कांस्टेबल से नीचे भी कांस्टेबल आजकल जो अनु जिनको बोला जाता है फॉलोअर्स के लिए है, सभी बल के सदस्य जो भी नियम के अनुसार या डिप्यूटेशन के अनुसार भर्ती किए जाते हैं वह सब इस श्रेणी में आते हैं। उसके बाद है धारा नंबर दो का पी अभि अधिसूचना। अधिसूचना में राजपथ में प्रकाशित अधिसूचना, यानी कि अधिसूचना यह है जब यह प्रकाशित राजपथ में हुआ तो उससे मतलब है। धारा नंबर दो का क्यू अपराध। अपराध से इस अधिनियम में अधीन दंडनीय कोई कार्य जो लोप अभिप्रेत है और इसके अंतर्गत सिविल अपराध भी है, यानी कि अपराध जो भी इस अधिनियम में है और सिविल के द्वारा जो भी कार्य अपराध घोषित किए गए हैं वह सब अपराध की श्रेणी में आते हैं। धारा नंबर दो के आर ऑफिसर. ऑफिसर से बल के ऑफिसर से नियुक्त या वेतन पाना वाला कोई भी व्यक्ति से अभिप्रेत या से संबंधित है कि इसके अंतर्गत कोई अधीन अधीनस्थ ऑफिसर या अवर ऑफिसर नहीं है, यानी कि ऑफिसर है जो अधीनस्थ ऑफिसर भी नहीं है और सीनियर ऑफिसर, सीनियर ऑफिसर यानी कि सहायक कमांडेंट हम अगर कह दें तो जो जो की श्रेणी में आते हैं वो सब ऑफिसर की श्रेणी में आते हैं। विहित, विहित से अधिनियम में अधिनियम बना, नियम बनाने के अभिप्रेत है, यानी कि इसमें जो है को अधिनियम बनाया, इस नियम अधिनियम जो बनाया गया है इसके अंदर जो विहित यानी कि अधिनियम प्रिस्क्राइब किया गया है, नियम बनाया जा सकता है, नियम बनाया उससे संबंधित है, ये दो के जो है एस में दिया गया है। धारा नंबर दो का टी नियम। तो दोस्तों जैसे कि हम बोल रहे हैं अभी ये नियम ही है, तो नियम से भी अधिनियम के अधीन बनाए गए नियम से, यानी कि जो ये अधिनियम है इसमें कुछ धाराओं में अगली धारा जब पढ़ेंगे तो आप में वहां पर नियम बनाने की शक्ति दी गई है, तो जो नियम बनाए जाएंगे अधिनियम के अधीन वह नियम कहलाएंगे, लेकिन उसका वर्णन किसमें दिया गया, धारा नंबर दो के टी में दिया गया है। धारा नंबर दो का यू सुरक्षा बल न्यायालय। अब कुछ न्यायालय तो ऐसे हैं जो सिविल के हैं, सेशन कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट तक अलग अलग स्तर पर हैं, लेकिन कुछ बल के भी, बल के जो अपराध करते हैं, बल में जो कुछ ऐसे अपराध करते हैं, ऐसे कार्य करते हैं, छोटी जो दंड दिया जा सकता, तो उसमें बल का भी, बल में भी न्यायालय गठन किया गया। तो सुरक्षा बल न्यायालय से जो धारा 64 में निर्दिष्ट न्यायालय से, यानी कि उसमें 64 धारा में विस्तार से बताया गया कि बल का न्यायालय कौन होगा। धारा नंबर दो का वी अधीनस्थ ऑफिसर, अधीनस्थ ऑफिसर बल्कि सूबेदार मेजर से लेके सूबेदार, उप निरीक्षक और सहायक उप निरीक्षक, अभी SI जो है, ये सभी जो है अधीनस्थ अधिकारी में आते हैं। धारा नंबर दो का डब्ल्यू वरिष्ठ ऑफिसर, वरिष्ठ ऑफिसर जहां इसका प्रयोग ऐसे व्यक्तियों के संबंध में किया जाता है जो अधिनियम के अधीन जहां निम्न व्यक्ति अभिप्रेरित है।
धारा नंबर दो का अक्स, बल का कोई सदस्य, यानी कि बल का कोई सदस्य जिसके कमान में वह व्यक्ति नियमों के अनुसरण में तत्सम उसके अधीन हो, बल का वह सदस्य कहलाया। उस व्यक्ति के उस रैंक का, वर्ग का अथवा कहने वाला कोई व्यक्ति है उससे जो भी सीनियर होगा और उसके अधीन वो कार्य कर रहा है तो वह बल का सदस्य उस व्यक्ति के उस रैंक या वर्ग का अथवा एक ही वर्ग का भी उस तरह ग्रेड का, एक ही वर्ग का, मान लिया कहीं पर ऐसा है कि एक ही रैंक के हैं लेकिन उसमें सबसे सीनियर जो होगा वह उसके अधीन कहलाएगा। और जब ऐसे व्यक्ति ऑफिसर नहीं है तो उसके अंतर्गत उच्च रैंक के वर्ग या ग्रेड के अधीनस्थ ऑफिसर भी हो सकता है और अवर ऑफिसर भी उसके अधीन या उसका कमांडर माना जाता है। धारा नंबर दो का वाई है अवर ऑफिसर। अवर ऑफिसर बल के हेड कांस्टेबल, नायक, लांस नायक, अभी लांस नायक नायक नहीं है तो ये इसके आते हैं धारा नंबर दो के वाई में, याद रखना। धारा नंबर दो का जेड, उन सभी शब्दों को पदों के जो अधिनियम के उपयुक्त अधिनियम में प्रयुक्त है, परिभाषित नहीं है। कुछ ऐसे भी शब्द हैं जो इसमें धारा में <coughs> शब्द नहीं आए हैं या इसमें नहीं परिभाषा में दिए गए, किंतु भारतीय दंड संहिता अठारह सौ साठ का पैंतालीस में जो एक परिभाषा दी गई है वही अर्थ होगा जो उस संहिता में दिया है, यहाँ पर भी वही अर्थ माना जाएगा। इस अधिनियम में किसी भी ऐसे विधि के प्रति जो जम्मू कश्मीर राज्य में प्रवृत्त नहीं है, निर्दोष अर्थ लगाया जाए कि उस राज्य में प्रवृत्त यथाशीघ्र विधि। अब तो वो वाला भी छूट गया, अब जम्मू कश्मीर में भी वह पूरे तरह से लागू माना जाएगा। धारा नंबर तीन, इस अधिनियम के अधीन व्यक्ति। इस अधिनियम के अधीन कौन कौन व्यक्ति माने जाएंगे? तो इस अधिनियम के अधीन निम्नलिखित व्यक्ति को माना जाएगा। जितने भी ऑफिसर हैं तथा अधीनस्थ ऑफिसर हैं सभी इस अधिनियम के अधीन आएंगे। अवर ऑफिसर और इसके अधिनियम के अधीन अभ्यावेशित अन्य व्यक्ति, मतलब हेड कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल नीचे भी कांस्टेबल और अनुचर कांस्टेबल सभी इसमें आएंगे। प्रत्येक व्यक्ति, इसके अलावा कौन, प्रत्येक व्यक्ति जो इस अधिनियम के अधीन है इस प्रकार तब तक अधीन बना रहेगा जब तक कि वह इस अधिनियम के नियम एवं उपबंधों के अनुसार सेवानिवृत्त नहीं हो जाता। यानी मतलब जो ये एक कांस्टेबल से लेकर सीनियर ऑफिसर तक सब इस अधिनियम के अधीन आएंगे और इस वह व्यक्ति वो सभी जो है सदस्य यानी कि व्यक्ति इस अधिनियम के अधीन बने रहेंगे जब तक वह जो अधिनियम या नियम में, में जो एक के अनुसार बल में सेवानिवृत्त का जो सिस्टम बनाया गया उससे सेवानिवृत्त नहीं होता या सेवा से उन्मोचित, निमुक्त या पदच्युत नहीं कर दिया जाता या हटा नहीं दिया जाता जब तक वह इसमें बल का सदस्य माना जाएगा। धारा अब है अध्याय नंबर दो, बल का गठन और बल के सदस्यों की सेवा शर्तें। तो दोस्तों इसमें धारा नंबर चार में दिया बल का गठन, यानी कि बल का गठन कैसे होगा। तो धारा नंबर चार में ये पूछा गया कई बार बल का गठन किसमें है या धारा चार में क्या दिया गया। तो आपको बताएं, भारत की सीमाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए भारत संघ का सीमा सुरक्षा बल नामक एक सशस्त्र बल होगा। तो बल का गठन किस लिए किया गया है कि भारत की जो सीमाएं हैं उनकी सुरक्षा करने के लिए एक भारत सरकार का सीमा सशस्त्र बल के नाम से होगा। इस अधिनियम के उपबंधों के अधीन रहते हुए बल का गठन ऐसी रीति से किया जाएगा जो विहित की जाए, यानी कि विहित मतलब जो आपने अभी धारा पढ़ी थी एक विहित, उसमें पढ़ा था, तो वहां पर क्या नियम बनाए जाएंगे। तो अधिनियम तो बनाया गया है, नियम उनके लिए जब आवश्यकता पड़ेगी नियम बनाए जाएंगे, वह उनके अधीन किया जाएगा। और बल के सदस्यों सेवा की शर्तें होंगी जो विहित में की जाएंगी, यानी कि बल के जो भी सदस्य हैं उनकी उनकी कुछ जो है सदस्यों की सेवा शर्तें होंगी, उनको किस प्रकार ड्यूटी करनी है, अलग अलग तरह के मैनुअल्स होंगे, स्टैंडिंग ऑर्डर होंगे, ऑफिस ऑर्डर होंगे और नियम होंगे। धारा नंबर पाँच, नियंत्रण निर्देशक आदि। तो दोस्तों इसमें क्या है, धारा नंबर पाँच में दिया गया है बल का साधारण अधीक्षण, निर्देशक और नियंत्रण केंद्र सरकार में निहित होगा। यानी कि जो बल का जो है नॉर्मली अधीक्षण, निर्देशक और नियंत्रण जो है केंद्र सरकार के अधीन होगा और वही इसका प्रयोग करेगा। और उसके तथा अधिनियम को नियमों के उपबंधों के अधीन रहते हुए बल का समादेशक, समादेशन, समादेशन मतलब ये मान लिया डीजी जो सबसे ऊपर वाला है, अधीनस्थ ऐसे ऑफिसर वो जो भी सीनियरिटी से है, जो नियम के उपबंधों में जो अधीन पहले सरकार का हो गया, उसके बाद जो भी सीनियर ऑफिसर है उनका विहित होगा, जिसमें केंद्र सरकार बल के महानिर्देशक के रूप में नियुक्त करेगी। इस अधिनियम के अधीन महानिर्देशक के कर्तव्यों में निर्वहन में उसकी सहायता करने के लिए महानिरीक्षक, उप महानिरीक्षक, कमांडर और अन्य ऑफिसर होंगे जिनका केंद्र सरकार द्वारा नियुक्त करेगी। बीच में चाहे डिपुटेशन से करो, भर्ती करके करो, तो उनकी मदद के लिए मान लिया डी ए जो डीजी सर हैं उनकी मदद के लिए करेगी। धारा नंबर छह, अभ्यावेदन। बल में अभ्यावेशित किए जाने वाले व्यक्ति अभ्यावेशन का ढंग और अभ्यावेशन की प्रक्रिया वह होगी जो विहित की जाएगी। यानी कि अभ्यावेशन का मतलब समझ रहे हैं आप, अभ्यावेशन का मतलब है दोस्तों भर्ती करना, या इसको बोल सकते हैं भर्ती करना, या उसको उसमें डिपुटेशन। इस अधिनियम और नियम में किन बातों के रहते हुए प्रत्येक व्यक्ति को सम्य रूप से अभ्यावेशित किया जाएगा, यानी कि एक तरीके से भर्ती किया जाएगा, और जिसमें लगातार तीन माह तक क्या इस अधिनियम के अधीन अभ्यावेशित व्यक्ति के रूप में वेतन प्राप्त किए हैं उसका बल का नामावली में रहेगा। यानी कि अगर किसी ने तीन साल किसी ने तीन साल लगातार उसमें जो है क्या नौकरी कर ली है तो वह बल का सदस्य के रूप में इसमें विहित रहेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतने ही। वीडियो अच्छी लगी वीडियो लाइक करो, दोस्तों को शेयर करो।